दुनिया के खूबसूरत परिंदे मोर के बारे में तो आप सबने सुना ही होगा और यकीनन आपने इसे देखा भी होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि मोर के अंडे कैसे बनते हैं क्या आपने सुना है कि मोर के आँखों से आंसों निकलते हैं और मोरनी चुल लेती है और फिर अंडे देती है इस तरीके की बहुत सी इंफोर्मेशन आपको इस वीडियो में हम देंगे जो आपने कभी नहीं सुनी होगी तो आगे चलने से पहले आपको बता दें कि इस वीड अचान है कि इसकी दुम छोटी होती है और यहीं वज़ा है कि यह अपनी दुम फैलाती नहीं और ना ही यह डांस करती है मोरनी तब अंडे देती है जब यह तीन साल की हो जाती है यह साल में सिर्फ एक बार अंडे देती है जिनकी तादा छे से बारा होती है इन अंडों को मोर और मोरनी दोनों मिलकर सेते हैं लेकिन अक्सर नकाम हो जाते हैं और मोर और मोरनी भी दूसरे परिंदों की तरह अंडे देते हैं लेकिन आप सोच रहे होंगे कि हमने शुरू में कहा था कि मोर के आसुओं से अंडे बनते हैं तो दोस्तों ये बात जूट है ये बात हाइ ब्रेकोड के एक जजने कहा था जब इस शक्स ने ट्विटर पर अपना बयान जारी किया तो बहुत सारे लोगों ने मोर और मोर्नी की तस्वीरें और वीडियो बना कर इनको सेंड की और लोगों ने खुँम मजाग भी इनका उड़ाया सस तो ये है कि मोर और मोरनी भी बाकी सारे परिंदों की तरह रहते हैं जब मोरनी अंडों को गर्म करने के लिए इन पर बैठती है तो मोर एक गलती कर देता है जिसकी वज़े से अंडे टूट जाते हैं इसलिए जो लोग मोर को पालते हैं वो मोर्नी के अंडे मुर्गी के नीचे रख देते हैं और इनसे बच्चे निकलवाते हैं मोर्नी के बच्चे जैसे ही अंडे से निकलते हैं वो दो हफ्तों के अंदर पूर्मय के काबिल हो जाते हैं इसी दोरान मोरनी आवाज निकाल कर इन बच्चों को जीने का तरीका सिखाती है दोस्तों मोर के बारे में आपको ऐसी बाते बताएंगे जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी कहा जाता है कि मोर को जहरीले खाने की खुश्बू बहुत जल्दी आ जाती है और इसी खुश्बू को सुने के बाद वो नाचने लगता है मोर साब को अपना पुराना दुश्मन मानता है इसके पीछे भी एक कहानी है कि मोर और साब की आपस में दुश्मनी क्यूं है मोर जैसे ही साब को अपने इलाके में देखता है तो इसे फौरन मार देता है और मोर इतनी तेज रफतार से दौर सकता है कि एक घंटे में दस मील का फासला तै कर लेता है मोर के बारे में एक इंटरस्टिंग बात ये भी है कि मोर अपने पैरों को देखकर बहुत रोता है कि इतना खूबसुरत होने के बावजूद मेरे पैर ऐसे क्यों है तो दोस्तों मोर के बारे में आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर करिएगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद